हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी धनु राशि है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा, इतनी खास क्यों है ये तारीख, ये कौन सी तारीख है जो बहुत खास है, आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, क्योंकि पांच पांच राजयोग बनने जा रहे हैं और इन राजयोगों का क्या आपको रिजल्ट मिलेगा, आपके जीवन में क्या बदलाव आएगा, ये भी हम समझेंगे। साथ में एक दुर्योग का भी निर्माण हो रहा है, तो क्या सावधानी आपको रखनी चाहिए, ये भी हम जानने वाले हैं। साथ में हम जानेंगे वो बातें जिससे आप समझ पाएंगे कि आपके साथ ये जो सब कुछ आप सुनते हैं, जैसे इस वीडियो में आप सुनने वाले हैं और भी वीडियो में सुनते हैं, ये होगा वो होगा, ऐसा होगा वैसा होगा, परंतु ऐसा कुछ होता नहीं है। ये भी हम समझेंगे कि आपके साथ क्यों नहीं होता है और होगा तो कैसे आप जान पाएंगे कि कौन सा होगा कौन सा नहीं, ये भी हम समझेंगे। और साथ में <clears throat> आप लोगों के रिक्वेस्ट आ रहे थे, क्योंकि इससे पहले नवंबर में हमने वीडियो बनाई थी जिसमें पूरे महीने जितने भी ग्रहों के परिवर्तन, स्थितियों में बदलाव होते हैं, चाहे वो वक्री हो रहे हों, मार्गी हो रहे हों, राशि परिवर्तन कर रहे हों, नक्षत्र परिवर्तन कर रहे हों, कोई राजयोग बन रहे हों, कोई दुर्योग बन रहे हों, सभी को हमने एक साथ करके और आपको बताया था, जिससे आप बहुत सारी वीडियो जो कि कंफ्यूज ना हो। तो ये सीरीज अब बनने वाली नहीं थी इस महीने, तो आप लोगों के कमेंट आ रहे थे, मैसेज आ रहे थे, तो अब ये सीरीज हमने बनाई है, थोड़ा लेट है परंतु ये सही समय में बन रही है, तो इसे पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कौन से राजयोग बन रहे हैं, इसके बाद चर्चा करेंगे आगे। तो राजयोगों की बात की जाए तो 16 दिसंबर से ही सूर्य अपना राशि परिवर्तन करके अब मंगल की राशि वृश्चिक राशि को छोड़ के अब देवगुरु बृहस्पति की राशि धनु राशि में गोचर कर रहे हैं। परंतु इससे पहले आपने हमारे चैनल में इसकी वीडियो देखी होगी। तो ये देवगुरु बृहस्पति के साथ नवम पंचम राजयोग में आ रहे हैं। तो एक राजयोग ये बन गया सूर्य और देवगुरु बृहस्पति से नवम पंचम राजयोग। दूसरा राजयोग बनने वाला है, मंगल 28 दिसंबर को अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं, जो कि अब ये अपनी राशि वृश्चिक राशि को छोड़ के देवगुरु बृहस्पति की राशि धनु राशि में गोचर करेंगे। और जैसे ही धनु राशि में 28 दिसंबर से गोचर करेंगे, वैसे ही ये नवम पंचम राजयोग में आ जाएंगे देवगुरु बृहस्पति के साथ। तो दो नवम पंचम राजयोग बन गए। तीसरा राजयोग है सूर्य के साथ बुध भी धनु राशि में गोचर करेंगे, तो ये समय होगा जिसमें बनने वाला है बुधादित्य योग। और बहुत जब कहा जाए कि ऐसा बुधादित्य योग जो कि हमेशा बनता नहीं है, बहुत जबरदस्त है।
इसके अलावा देखा जाए तो यहाँ पर सौर योग का भी निर्माण हो जाएगा, क्योंकि मंगल और सूर्य एक साथ होंगे तो इससे सौर योग का निर्माण हो जाएगा, जो कि बहुत हितकर है। और पिछले महीने बना था, परंतु बीच में ये खत्म हो गया था, परंतु फिर से अब ये बना है। और मंगल का परिवर्तन बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि मंगल अब यहाँ पर बहुत समय तक, लंबे समय तक रहने वाले हैं। और इसके अलावा शुक्र 25 दिसंबर को अपना राशि परिवर्तन करके अपनी राशि तुला राशि को छोड़ के अब मंगल की राशि वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे। तो ये वृश्चिक राशि में जैसे ही गोचर करेंगे 25 तारीख को, परंतु 28 तारीख से बुध भी आ जाएंगे 28 दिसंबर से शुक्र के साथ वृश्चिक राशि में। तो वृश्चिक राशि में जैसे ही गोचर करना प्रारंभ करेंगे तो यहाँ पर लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण हो जाएगा। तो प्रिय दर्शकों, ये पांच राजयोग बनने वाले हैं, दो नवम पंचम राजयोग, सौर योग, बुधादित्य योग और लक्ष्मी नारायण योग। तो ये पांच राजयोग क्या परिणाम देंगे ये हम जानेंगे, परंतु उससे पहले जान लेते हैं कि दुर्योग कौन सा है। <clears throat> तो दुर्योग है शुक्र जैसे ही आ जाएंगे 25 तारीख को वृश्चिक राशि में, वैसे ही सूर्य से आ जाएंगे द्वादश भाव में। तो द्वादश का इनका जो संबंध है ये ठीक नहीं माना जाता है, क्योंकि ये व्यय व्यय का कहा जाए तो संबंध है। और साथ में जब 28 तारीख से मंगल आएंगे धनु में, तो फिर मंगल से भी ये द्वादश के संबंध में आएंगे, परंतु बुध भी 28 तारीख से वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे, तो यहाँ भी बुध भी सूर्य और मंगल से दोनों से द्वादश के संबंध में आ जाएंगे। क्योंकि शुक्र कौन है? शुक्र है ऐश्वर्य, शुक्र है लग्जरी, शुक्र है दाम्पत्य जीवन, मैरिज लाइफ या लव लाइफ, दोनों के लिए शुक्र, क्योंकि प्रेम है शुक्र। और शुक्र है सुख, जो भी आप सुख चाहते हैं कि हमारे पास घर हो जाए, गाड़ी हो जाए, बंगला हो जाए, ये हो जाए, वो हो जाए, संसारिक चीज़ें जितनी भी आप देखते हैं, जो सौंदर्य में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं, वो सब चीज़ों के शुक्र अधिपति होते हैं। फिल्म इंडस्ट्री में शुक्र का बहुत प्रभाव होता है। जो लोग कला के क्षेत्र में हैं उनके ऊपर शुक्र का बहुत प्रभाव होता है। बुध, बुध को तो कोई नकार ही नहीं सकता, क्योंकि बुध कौन है? बुद्धि, और बिना बुद्धि के कोई भी काम किया नहीं जा सकता। इसलिए दोनों ग्रह द्वादश के संबंध में आ रहे हैं, इसलिए बहुत सावधानी रखनी होगी, ये भी हम समझेंगे। तो आइए जान लेते हैं कि राजयोगों का क्या प्रभाव आपको मिलने वाला है। तो देखा जाए तो आपके जीवन में यदि मान सम्मान को लेकर चिंता थी, आप का लोग अपमान कर रहे थे, जितनी इज्जत आपको देना चाहिए, जितना मान सम्मान आपको देना चाहिए, उतना मान सम्मान आपको नहीं मिल रहा था, तो अब आपके मान सम्मान में वृद्धि होती हुई दिखाई देगी।
और एक बहुत बड़ी बात ये कि यदि मानसिक टेंशन से आप बहुत ज़्यादा परेशान थे, कोई ना कोई बातों को लेकर आप बहुत ज़्यादा चिंतित थे, तो अब मानसिक टेंशन टेंशन देखा जाए तो बहुत हद तक कम हो जाएगा। मानसिक टेंशन जो है, तो मानसिक टेंशन कैसा, अब चाहे वो धन को लेके हो, चाहे स्वास्थ्य को लेके हो, चाहे करियर को लेके हो, किसी भी तरह का मानसिक टेंशन हो या विपरीत के प्रति हो, दाम्पत्य जीवन में हो, तो हर एक तरह का मानसिक टेंशन अब दूर होने वाला है, चिंताएं अब दूर होने वाली हैं। इसके अलावा देखा जाए तो यदि अभी तक आपके जीवन में आप बहुत ज़्यादा परेशान थे इस बात को लेके कि हमारे पास घर नहीं है, गाड़ी नहीं है, बंगला नहीं है, तो ये सब चीज़ें आपको प्राप्त हो सकती हैं। इस समय खासकर आप प्रयत्न कर सकते हैं भूमि भवन के लिए, अर्थात आपको फ्लैट लेना है, घर खरीदना है या घर खुद का बनाना है, इसके लिए आप प्रयत्न करें तो इस समय सफलताएं मिल सकती हैं। या आप बिल्डर हैं या ब्रोकर हैं, ज़मीन बेचने खरीदने का काम करते हैं या फ्लैट खरीदने बेचने का काम करते हैं, लोगों को दिलवाते हैं, तो बिल्डर के लिए जो लोग प्रॉपर्टी का काम करते हैं उनके सभी के लिए ये काम, ये समय बहुत लाभदायक सिद्ध होने वाला है। इसके अलावा यदि यदि आप कोई गाड़ी वाहन लेना चाहते थे तो वो भी संभावनाएं दिखाई दे रही हैं और मित्रों का सहयोग भी मिलेगा, लोगों का सहयोग भी मिलेगा। जैसे मैंने बताया कि मान सम्मान में भी वृद्धि होगी। साथ में यदि पार्टनरशिप में आप व्यापार करते हैं या अलग से भी व्यापार करते हैं तो व्यापारियों के लिए समय बहुत अच्छा रहने वाला है। व्यापारियों को धन लाभ मिलने वाला है। आपके बिजनेस में, आपके व्यापार में वृद्धि होती हुई दिखाई देगी। और इसके अलावा देखा जाए तो जो लोग लव पार्टनर हो या लाइफ पार्टनर हो, खासकर life partner marriage life, marriage life में अब बहुत कुछ बेहतर होने वाला है। यदि आपके बीच में वाद विवाद की स्थिति बनी हुई थी, यदि आपके जीवन में संघर्ष बना हुआ था, कुछ न कुछ बातों को लेके, बेवजह की बातों को लेके वाद विवाद हो जाते थे, या जो लोग अपने जीवन में, दाम्पत्य जीवन में किसी भी तरह पीड़ित थे या परेशान थे, तो अब ये समय आएगा जिस समय प्रेम व्यवहार बढ़ेगा आपस में, एक दूसरे को आप समझ पाएंगे और घर में कलह का माहौल जो बना हुआ था वो शांत हो सकेगा। परंतु सावधानियां भी जरूर सुन के जाइएगा। इसके अलावा देखा जाए तो यदि रोग बाधाओं से कोई आप गंभीर रोगों से पीड़ित थे, बहुत समय से कोई रोग आपको घेरे हुए था, तो अब गंभीर रोगों से धीरे धीरे आपको मुक्ति मिलना प्रारंभ हो जाएगी। धीरे धीरे रोग बाधाएं अब दूर होना चालू हो जाएंगे।
और इसके अलावा जो लोग बहुत ज़्यादा डीप रिसर्च करते हैं, रिसर्च वर्क करते हैं, उन लोगों के लिए भी ये समय अच्छा होगा। आपको रिसर्च में अपने सफलताएं मिलने वाली हैं। तो प्रिय दर्शकों, ये बहुत सारे लाभ आपको दिखाई दे रहे हैं, परंतु अब सावधानियां भी हम समझ लेते हैं। सावधानियां क्या हैं? जैसे मैंने बताया कि शुक्र और बुध, तो आपको कोई भी निर्णय लेते समय बहुत सावधान रहना होगा। कोई भी चीज़ें आप लग्जरी की चीज़ें खरीद रहे हैं, उनको खरीदते समय ये देखना होगा कहीं आपके साथ फ्रॉड तो नहीं हो रहा है, कहीं आपको धोखा तो नहीं दिया जा रहा है। बताया जा रहा है कि बहुत अच्छी चीज़ें हैं ये, परंतु होना वो देखने में तो बहुत अच्छी हैं पर अंदर से कुछ गड़बड़ हो। और साथ में <clears throat> दाम्पत्य जीवन तो बेहतर होगा, परंतु अपने पार्टनर का आपको सम्मान करना होगा, अपने मैरिज लाइफ को बेहतर बनाने के लिए आपको प्रयत्न करना होगा। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात होगी, कोई भी निर्णय जल्दबाजी में ना लें, क्रोध ना करें और अपने वाणी में संयम रखें। तो इन बातों का यदि आप ध्यान रखते हैं और ख़ासकर देखा जाए तो आपको अपने घर परिवार में कलह का माहौल ना बने, इस बात के लिए प्रयत्न करना होगा। तो प्रिय दर्शकों, ये सावधानियां हैं जो कि आपको रखनी चाहिए। और साथ में अब हम बात कर लेते हैं जो हमने पहले कहा कि आपको ये रिजल्ट नहीं मिल पाते हैं। बहुत सारी वीडियो में आप सुनते हैं, जैसे अभी आपने मुझसे सुना, ये रिजल्ट आपको मिल पाएंगे पूरी तरह या नहीं, ये कैसे आप निश्चित करेंगे? यह निश्चित करेंगे अपनी जन्म कुंडली के अनुसार। आप अपनी जन्म कुंडली में ये जो ग्रह राजयोग बना रहे हैं या दुर्योग बना रहे हैं, उनकी स्थिति देख लें। जो ग्रह राजयोग बना रहे हैं ये मजबूत अवस्था में है, पीड़ित नहीं है, कमजोर नहीं है, अच्छी स्थिति में है, दशाएं अच्छी चल रही हैं, तो फिर आपको ये रिजल्ट मिल जाएंगे। परंतु ये दशाएं यदि ठीक नहीं है, ये ग्रह कमजोर हैं, पीड़ित हैं, तो फिर ये रिजल्ट मिलने में समस्याएं हो सकती हैं, बहुत कम मात्रा में मिल सकता है। तो इसीलिए प्रिय दर्शकों, अपनी जन्म कुंडली को जरूर देखें, या तो अपनी जन्म कुंडली का आप विश्लेषण करवा सकते हैं, दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं। आपको कॉल नहीं करना है, मैसेज करना है। और प्रिय दर्शकों, एक महत्वपूर्ण बात, उपाय उपाय के रूप में देखा जाए तो आपको एक तो भगवान सूर्य को अर्घ देना है, और दूसरी बात आपको माँ जगदम्बा की आराधना करनी है, या तो आप अपनी कुल देवी की आराधना कर सकते हैं। और कुल देवी की आराधना करना बेहद जरूरी है, क्योंकि जो लोग कुल देवी और कुल देवता की आराधना नहीं करते हैं उनके जीवन में बहुत सारी ऐसी समस्याएं होती हैं जो कि मालूम नहीं पड़ती कि ये समस्या क्यों हो रही है। कई बार बीमारी कोई पकड़ लेती, मालूम नहीं पड़ता है, जांच में ये आता है कि सब कुछ नॉर्मल है, परंतु बीमारी तो है ही है। कुछ ऐसी समस्या हैं, आपने कुंडलियाँ दिखा ली, बहुत कुछ कर लिया, पर वो नहीं पकड़ में आ रही है। कुंडलियों से मालूम तो पड़ जाता है, परंतु यदि नहीं ध्यान दिया गया तो नहीं मालूम पड़ता। तो देखा जाए तो कुल देवी देवता की आराधना करना बहुत जरूरी है। तो अपने कुल देवी के नाम से, या तो ना पता हो कुल देवी देवता, तो आप माँ जगदम्बा के नाम से संध्या काल में एक घी का दीपक जला सकते हैं। माँ जगदम्बा की कुल देवी की आराधना कर सकते हैं, मंत्रों का जप कर सकते हैं, अस्त्रोतों का पाठ कर सकते हैं। इससे आपके जीवन में जो समस्याएं हैं वो दूर होंगी। और स्त्रियों का सम्मान करें, और पुरुष हैं, स्त्री हैं तो पुरुष का सम्मान करें। इन बातों का ध्यान रखें। और कमेंट में जय माता जी लिखना है, या अपनी कुल देवी का नाम आप जानते हैं वो लिख सकते हैं, उनकी जयकारा लगा सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।